कैसे हैं आप सभी मैं जोती स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल जोतीज आइडिया में और आज हम एक बहुती सेंस्टिफ टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं देखें फ्रेंड्स जेंडर प्रेडिक्शन कुछ लोग इसको इतना गंदा मानते हैं आप यकीन मानिए कि मैंने एक ग्रुप जाइन कर रखा है वहां अगर गलती से भी कोई ऐसी पोस्ट डाल देता है तो वहां के लोग नहीं लड़का लड़की जो है एक ही जगा के हैं लड़का लड़की सीम होते हैं बच्चा तो बच्चा होता है यार इन सब बातों का क्या मतलब है आप अपने थौट अपने पास रखिए पहले बात देखें जेन्डर प्रेडिक्शन पहले समय में ऐसा कोई कानून नहीं बना था कि आपको लिंग परिक्शन करना जो है कानूनी अपराद है क्योंकि ऐसा क्राइम नहीं होता था ठीक है लेकिन आज से थोड़े टाइम पीछे देखें तो लोग क्या करते थे कि जेन्डर प्रेडिक्शन को जो है गलत तरीके से यूज़ करने लगे वो बच्चे का जो लिंग है उसको पता कर लेते और अगर गर्व में बेटी होती थी है ना तो उसको मार दिया करते थे है ना लेकिन क्या कभी आपने सुना कि किसी लड़के को कच्रे के धेर में पढ़ा हुआ मिला है नहीं जब सबको लड़का चाहिए तो लड़की भी किसी ना किसी को चाहिए फ्रेंड है ना तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ इसी सब बातों से रेलेटेड हम डिसकस क करने वाले हैं देखे फ्रेंड जेंडर प्रेडिक्शन कोई गलत चीज नहीं है जेंडर प्रेडिक्शन बिल्कुल भी गलत नहीं है गलत वो है कि आप पता लगाने के बाद उस बच्चे को एकसप्ट नहीं कर रहे हो वो गलत है फ्रेंड उस चीज को मैं भी गलत मानती लेकिन लोग जेंडर पेडिक्शन पे इतने सवाल उठाते हैं वो गलत नहीं है मैं फिर कह रहे हूँ और लेकिन यह भी सच्चा है यह कि अगर सरकार आज भी यह कानून इसके लिए बनाया है अगर इसे हटा देती है तो बापस से लड़कियों के मरने की संख्या जादा हो जाएगी ठीक है यह है एक पहलो दूसरा पहलो यह है कि जेंडर प्रेडिक्शन जो होता है वो एक मा की उम्मीद होती है जैसे ही एक औरत जो है मा बनने वाली होती है उसके मन में दो या तीन महीने बाद यह सवाल आने लगता है कि भई क्या होगा मतलब उसके फैमिली मैंबर उसके रिलेटिब सिप को देखके ही बताने लगते है कि भई तुमको यह होगा तुमको यह होगा और यह चलन पुराने समय से चला आ रहा है है ना, अनुमान लगाते हैं सबी है ना, तो इसमें कोई गलत चीज नहीं है दोस्तों, मैं आपसे यह कहना चाती हूँ कि gender prediction एक मा की उमेद होती है मैं आपको अपना एक example देती हूँ, कि मुझे gender prediction में इतना interest क्यों था गलत मैं नहीं थी लेकिन मेरे अंदर quercity थी यह जानने की कि क्या होगा और इवन मैं तो यह सोचती थी कि अगर मुझे मैंने जो सोचा है, अगर वही होता है it's mean मैं बहुत happy हो जाऊंगी मेरा जो gas है वो मतलब बिलकुल correct माना जाएगा और just for fun के लिए मैं उसको देखना चाहती थी क्योंकि मेरे पास एक baby boy पहले से था, अगर girl होती है तो भी अच्छा है, boy होता है तो भी अच्छा है, no problem अब तीसरा पहलो यह आता है gender prediction करने के पीछे कि जिन लोगों के पास में already girl है और वो second time mother बन रही है है ना, तो उनको उमीद रहती है कि यार एक लड़का हो जाए तो बहुत अच्छा है, और उनका सोचना गलत भी नहीं है, मैं उन माम को support करती हूँ, कि जिनके पास मतलब लड़की है, पहले से उन्हें लड़के की demand है, और जिनके लड़का है फ्रेंड, नो, बिवकुल गलत नहीं है मेरी नजर में, और जो लोग इसको गलत मानते हैं, मैं उन लोगों की सोच को गलत मानती है, मैंने आपको clear कर दिया कि गलत है, जैंडर का पता लगा के उस बेबी को accept नहीं करना, आप मुझे बताये क्या एक मा अपने दोनों बच्चों में फर्क कर सकती है वो माईने नहीं रखता कि उसको लड़का हुआ है या लड़की हुई है, माईने ये रखता है, फ्रेंड, कि उसके पास बच्चा है, लेकिन समाज की बातों को ध्यान में रखते हुए, समाज के नियम को ध्यान में रखते हुए, लोग यही चाहते है कि पहले हमको एक लड़का हो जाए देन अदर लड़की हो जाए कोई प्रॉबलम नहीं है, अब उस मापे क्या गुजरेगी, जिसके एक बार लड़की हो गई, दो बार लड़की हो गई, तीनवा लड़की हो गई, फिर भी वो फोर्थ टाइम ट्राय कर रही है वो जेंडर प्रेडिक्शन करेगी, ओबिसली बात है कि करेगी लेकिन जेंडर प्रेडिक्शन अगर कर रही है तो उसके लिए कुछ नियम लागोब होते हैं, एक तो यह कि आप अल्टरसाउंड से तो पता ही नहीं कर सकते हैं, मतलब सौनोग्राफी वाला आपको बता देगा कि मैडम आपको यह होने वाला है, या डॉक्टर आपकी रिपोर्ट देखके आपको बता देगा कि मैडम आपको ये होने वाला है तो ये तो आप भूल जाए अब रहा अनुमान की बात तो अनुमान हमारा बैठता है 100% कोई भी अनुमान नहीं है मैंने भी gender prediction की इतनी theories आपको बताई हैं, बड़े बड़े जो doctors हैं, scientists हैं वो भी theory बना बना के हार गए उनकी theory भी 100% नहीं है मैंने gender prediction का FHR का एक वीडियो बनाया था ठीक है, उस पे काफी लोगों के query आती है मैं एक अनुमान पे, एक scientifically एक सोच के आधार पे मैं उनको ये बता देती हूँ कि भी ये boy होगा आपको या girl होगी है ना, लेकिन अब लोग उस पे message कर रहे हैं, नहीं मैं मैं आप तो गलत बता रहे हूँ मेरे तो इतना था और नहीं ये absolutely wrong है मेरे भी भई दो बच्चे हैं अब argument क्यों कर रहे हूँ करोणों की population है जरूरी नहीं कि जो चीज आदे लोगों पे apply होती हो आदे लोगों पे other पे भी होगी क्यों इस चीज पे argument करा जाता है इतना serious आप लोग क्यों हो जाते हो और अगर आपको किसी के चीज मतलब ऐसे ऐसे भी लोग हैं जो दूसरे की वीडियो उस पे सिर्फ जिनको बच्चे से लेना देना ही नहीं है जो pregnant भी नहीं है इवन सिर्फ confirm करने आते हैं कि भई यह सही बता रहे है या नहीं अब देख लीजे आप क्या कभी आपके पेट को देखके किसी ने बोला था कि भई आपको बेटा होगा है ना और अचानक आपको बेटी होगई तो क्या आपने जान ले ली उस कहने वाले की बताईए आप मुझे नहीं न आपकी मदर इलो आपको डेली देखती है उन्होंने आपको देखके बोला देखना तुमारे इस बार है बेटा ही होगा तुमारे चाल्ड हल देखके लग रहा है सपोस्स आपको बेटी होगई तो क्या आपने उनसे दुश्मनी बना ली उनसे आप आर्गूमेंट करने लगए कि नहीं आप तो 100% बताओ तो भही मैं भी इंसान हूँ मैं किसी के अंदर नहीं गुस रही हूँ हर व्यक्ती एक दूसरे से अलग है तो उस चीज़ पे आर्गूमेंट आप मत करियेगा मैं सिर्फ आप से ये कह रही हूँ कि जो लोग जैंडर पेडिक्शन की वीडियो पे जा जाके तुमको तो मतलब मेरी वीडियो पे ऐसा कमेंट आज दिन तक नहीं आया क्योंकि मैं सिर्फ उनको थ्योरी बताती हूँ दावा मैं नहीं करती हूँ लेकिन अदर वीडियो पे मैंने ये कमेंट्स काफी पड़े है कि तुमको तो लड़का लड़की के लावा को सूचता ही नहीं है ये भी कोई topic है क्या video बनाने का अरे भाई तुमको जरुरत नहीं है किसी को और को तो जरुरत होगी न gender prediction कोई गंदी चीज तो है नहीं आज के समय की जरुरत है pregnancy का एक part है आज के माता पिता पड़े लिखे हैं वो जानना चाहते हैं बहुत से लोग तो सिर्फ इसलिए जानना चाहते हैं कि भई हम उसके according preparation करेंगे बच्चे के लिए जो firm मतलब time पर dress पहना ही जाती है तो हम उसके according purchasing करेंगे इसलिए भी जानना चाहते हैं बहुत सी मदर्स सर्फ अपने curiosity के लिए जानना चाहती हैं बहुत से जो है सिर्फ अन्मान लगाना चाहते हैं इतना percent हमारा बैठ रहा है इतना percent हमारा बैठ रहा है इसलिए भी gender prediction करते हैं जरूरी तो नहीं ना कि वो गलत है ऐसा नहीं है दोस्तो gender prediction करना गलत नहीं है अगर आप उसकी result से किसी नतीजे पर पहुँचते हैं वो गलत है अब मुझे एक बात बताईए कोई मेरे को comment कर रहा है कि मेरे को क्या होगा मैंने बता दिया बहुत है मैंने सिर्फ उसके symptoms के according बताया अगर उसको suppose girl हो जाती है तो इसमें मेरी क्या गलती है दोस्तों बताईए ऐसा हालना कि मेरे पास कोई negative comment नहीं आया है मैं फिर आप से बोल रहे हूँ लेकिन मैंने काफी लोगों का देखा है मैंने बताया है ना मैंने एक Facebook group जाइन कर रखा है वहाँ एक ममी ने जो है फोटो डाल रखा था अपना कि बेबी बंप को लेके कि आप देखके बता सकते हो कि लड़का होगा या लड़की होगा लोग अनाप शनाप उस Facebook पे comment किये जा रहे हैं कि लड़का लड़की दोनों भगवान के होते हैं तुम तो मा बनने के लाइकी नहीं हो तुम तो लड़का लड़की में फर्क करती हो क्या फरक पड़ता है तुमको यार इतने आदरशवादी विचार और अगर इतने आदरशवादी विचार है तो भारत में ऐसा कानून क्यों बनाना पड़ा हजारियों की तादात में ऐसे कमेंट करने वाले लोग है जो इस चीज का समर्थन करते हैं कि लड़का लड़की में कोई फर्क नहीं है फिर क्यों भारत में जरुरत है लिंक परिक्षन पे कानून बनाने की क्यों सरकार को इतना बड़ा स्टैप लेना पड़ा क्यों इस चीज को इतना सीक्रेट रखा जाता है जब इतने सुद्रे हुए लोग हैं यहां तो और सुद्रे हुए लोग सिर्फ कमेंट करते हैं जब अपने उपर वीत्ती है ना दूसरे के पोस्ट पे कमेंट करना बहुत आसान है अरे यार वो लास्ट मंथ चल रहा है उसका किसी का नाइन मंथ चल रहा है उसमें वो अपना बेबी बंप दिखा के अगर पता करना चाहा रहे है तो वो कुछ करेगी तो नहीं ना जस्ट गैस जानना चाहा रहे है लेकिन उस चीज़ को भी लोग गलस समझ रहे हैं तो फ्रेंड मैं तो यही कहना चाहूंगी कि मतलब ऐसा कुछ नहीं है आप मजे से जेंडर प्रेडिक्शन करें और मैं जेंडर प्रेडिक्शन का आपको मैंने काफी सारे मैथड बताया हैं नेक्स वीडियो मैं यही बताऊंगी कि आप जेंडर प्रेडिक्शन का मतलब फाइनल इ तरीका कैसे निकालेंगे नेक्स में वही बनाने वाली हूँ दोस्तों तो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें मजे से जेंडर प्रेडिक्शन करें लेकिन मैं एक और बात आपको बता देना चाहती हूँ कि नियम यही है कि उस चीज़ को मैं बत करना सपोज आपने देखा, जैसे सपोज आपने चैनिज कैलेंडर में देखा चैनिज कैलेंडर में आपका आया घर और आपको boy हो गया, तब तो आपको कोई problem ही नहीं होगी, है न, लेकिन आपने देखी लड़की, और आपको लड़का देखा और आपके लड़की हो गई, है न, तो आप क्या करोगे, उस Chinese calendar को फार दोगे क्या, उस रामजी method को आप बेकार कर दोगे क्या, destroy कर दोगे क्या, नहीं, कुछ चीजे मैं अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ, और आज भी यही बोलूँगी, कि 90% कुछ भी हो सकता है, लेकिन 10% उसके हाथ में भी छोड़ दीजे, वो आपको जो देगा, वो बहुत अच्छा होगा आपके लिए, क्योंकि इनसान तो सिर्फ अपनी इच् कहते हूं कि नहीं यार, कुछ चीजे भगवान के ऊपर छोड़ दो, यह मेरा अपना परसनल एक्सपीरियंस कहता है, लास्ट मैं हम भगवान से मांगते हैं, और लास्ट मैं भगवान आपने दिया ही क्यों, बताओ, अब बताओ, भगवान मी बिचारे कन्फ्यूज हैं, तो फ्रेंड मझे से जेंडर प्रेडिक्शन करिये, और कोई भी अगर क्विश्चिन होता है, तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंड करिये, और अगर आपको मेरी बातें सही लगी हों, तो मेरे वीडियो पर एक लाइक तो जरूर छोड़ देना, ठीक है, और सब्स स्क्राइब कर लिजीगा, थेंक्यू फ्रेंड्स